हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मध्यकालीन भारत से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे गए हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले अरब सेना के सेनापति का नाम बताइए। अल हजाज, कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन कासिम। तो राइट आंसर होगा मोहम्मद बिन कासिम। कब किया था इन्होंने आक्रमण भारत पर? 712 ईस्वी में। ये जो था अरब का रहने वाला था और भारत पर जो है सबसे पहली बार आक्रमण करने वाले भी कौन थे? अरब मुस्लिम ही थे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, तराइन की दूसरी लड़ाई में पृथ्वीराज को किसने पराजित किया था? तो तराइन की दूसरी लड़ाई में जो है पृथ्वीराज को मोहम्मद गोरी ने पराजित किया था। तराइन के दो युद्ध हुए थे, पहला युद्ध हुआ था 1191, दूसरा हुआ था 1192। दोनों ही जो है पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में हुए थे। पहले युद्ध में पृथ्वीराज विजयी रहे थे और दूसरी में पृथ्वीराज की हार हुई थी और मोहम्मद गोरी जो थे वो विजयी रहे थे। तो राइट आंसर होगा मोहम्मद गोरी। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने किस युद्ध में हराया था? अभी पढ़ा, पृथ्वीराज चौहान की हार किस में हुई थी? द्वितीय युद्ध में, और द्वितीय युद्ध हुआ था तराइन का 1192 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस लड़ाई ने मोहम्मद गोरी के लिए दिल्ली क्षेत्र खोल दिया? तो राइट आंसर जो होगा यहाँ पे वो होगा तराइन की दूसरी लड़ाई ने। ठीक है, क्योंकि तराइन की दूसरी लड़ाई में जो है इससे पहले जो था उस पर किस का शासन था? पृथ्वीराज चौहान का था, और मोहम्मद गोरी ने उसे उस युद्ध में पराजित किया और उस क्षेत्र पर जो है अधिकार कर लिया था। तो राइट आंसर आएगा तराइन की दूसरी लड़ाई। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस राजपूत राजा ने मोहम्मद गोरी को पहली बार हराया था? मोहम्मद गोरी को सबसे पहले किसने हराया था ये बताना है। तो वो था अहिलवाड़ का बघेल शासक भीम द्वितीय। ठीक है, तो बघेल भीम ने हराया था मोहम्मद गोरी को सबसे पहले, कब? 1178 ईस्वी में। ठीक है, पृथ्वीराज चौहान ने तो बाद में हराया था 1191 में, लेकिन सबसे पहले मोहम्मद गोरी को किसने हराया था, किस राजपूत राजा ने हराया था? बघेल भीम ने 1178 ईस्वी में। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किसका मिलान सही किया गया है? सुल्तान महमूद सोमनाथ को लूटना, इसमें जो है आ, ये बिल्कुल करेक्ट है। मोहम्मद गोरी सिंध पर विजय, ये गलत है। अलाउद्दीन खिलजी बंगाल में विद्रोह, ये भी गलत है। मोहम्मद बिन तुगलक चंगेज खान का आक्रमण, ये भी गलत है। ठीक है, तो जो इसमें सही है बिल्कुल वो है सुल्तान महमूद सोमनाथ को लूटना।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, दिल्ली सुल्तान का शासन कब प्रारंभ हुआ? 1106 ईस्वी, 1206, 1306 या 1406। तो दिल्ली सुल्तान का जो शासन था ये हुआ था 1206 ईस्वी में। ठीक है, आ, मतलब 1206 में जो है मोहम्मद गोरी की मृत्यु के बाद जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो है दिल्ली में शासन शुरू किया था। और दिल्ली का पहला तुर्क शासक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक ही था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो राइट आंसर होगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ढाई दिन का झोपड़ा जो था कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। और ये जो झोपड़ा था ये बनवाया गया था संस्कृत विद्यालय के स्थान पर। और कुतुबुद्दीन ऐबक ने और अन्य इमारतें बनाई जैसे कुव्वत उल इस्लाम है, कुतुब मीनार है, ये किसने बनाई? कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित को कालक्रमानुसार लिखें। तुगलक, लोदी, सैयद, इल्बारी या खिलजी। तो देखिए जो सबसे पहले आए थे वो थे इल्बारी तुर्क। ठीक है, सबसे पहले आए थे इल्बारी तुर्क। तो सबसे पहले फोर्थ नंबर पे देखिए डी ऑप्शन जो है वो ठीक होगा। पहले इल्बारी तुर्क, फिर आए थे खिलजी, नेक्स्ट तुगलक और फिर सैयद और फिर लोदी। देखिए सबसे पहले इल्बारी तुर्क और सबसे लास्ट में लोदी। बीच का याद रखिए खिलजी, तुगलक और फिर सैयद। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कुतुब मीनार किस प्रसिद्ध शासक ने पूरा किया था? अभी हमने पढ़ा था कि कुतुब मीनार जो है शुरुआत किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, लेकिन उससे पूरा नहीं बनवाया था कुतुब, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, उसे पूरा करवाया था इल्तुतमिश ने। तो राइट आंसर होगा किस शासक ने पूरा किया था? इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट देखिए, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? नसीरुद्दीन, कुतुबुद्दीन ऐबक, बहराम शाह, आराम शाह। तो दिल्ली का सुल्तान बनने से पहले बलबन जो है वो नसीरुद्दीन का प्रधानमंत्री था और नसीरुद्दीन ने ही जो है बलबन को उलूग खां, तो पूछ सकते हैं उलूग खां की उपाधि किसने धारण की थी? तो ये बलबन ने की थी और ये किसने दी थी उन्हें? नसीरुद्दीन ने दी थी। ठीक है, बलबन जो था उसका उत्तराधिकारी बना क्योंकि नसरुद्दीन का जो है कोई पुत्र नहीं था। बारह सौ छियासठ में जब नसरुद्दीन की मृत्यु हुई उसके बाद बलबन जो था उसका उत्तराधिकारी बना। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से दिल्ली का पहला प्रभुता संपन्न सुल्तान कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश। ठीक है, तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे उसे तुर्की का संस्थापक माना जाता है भारत में, तुर्की राज्य का संस्थापक। लेकिन दिल्ली का जो प्रथम आ, मतलब और वो जो था दिल्ली का प्रथम तुर्क शासक भी था कुतुबुद्दीन ऐबक, लेकिन दिल्ली का पहला प्रभुता संपन्न सुल्तान पूछा इन्होंने तो वो था इल्तुतमिश। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ये। अगर ये पूछा जाए कि तुर्की राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है तो कुतुबुद्दीन ऐबक, या दिल्ली का प्रथम तुर्क शासक कौन था, कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, लेकिन प्रभुता संपन्न सुल्तान जो था वो कौन था, इल्तुतमिश। ये कौन था इल्तुतमिश? इल्तुतमिश था कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद और उत्तराधिकारी। ओके, नेक्स्ट देखिए, दिल्ली सल्तनत का उद्धारक कौन था? तो राइट आंसर वही इल्तुतमिश। नियमित मुद्रा जारी करने वाला और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? इल्तुतमिश। राइट आंसर क्या होगा? इल्तुतमिश। चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन, नसीरुद्दीन खुसरो। तो मंगोल का था ये आक्रमणकारी चंगेज खान, इसने जो है भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था। उस वक्त जो शासन, जिसका शासन था वो था इल्तुतमिश। मीन्स इल्तुतमिश के शासनकाल में जो है चंगेज खान ने भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था। निम्न में से किसको शक्तिशाली नोबलों के एक समूह चिहालगानी के विनाश का श्रेय दिया गया था? तो देखिए चिहालगानी क्या था, ये 40 तुर्कों का जो है एक दल था चिहालगानी, और जिसने इसे बर्बाद किया वो भी इसका खुद एक सदस्य था। तो वो कौन था? बलबन। ठीक है, बलबन ने ही जो है इसे बर्बाद किया था या विनाश किया था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध फारसी त्योहार नौरोज का प्रवर्तन किसने किया? अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, फिरोज तुगलक, बलबन। तो फारसी त्योहार नौरोज का प्रवर्तन किया था बलबन ने। नेक्स्ट देखिए, चहलगनी या फोर्टी के रूप में विख्यात टर्की सामंतों की शक्ति को भंग करने वाला प्रथम दिल्ली सुल्तान कौन था? तो अभी पढ़ा था हमने बलबन, जो इसका खुद भी एक सदस्य था। ठीक, नेक्स्ट देखिए, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? अल्तमस की, कुतुबुद्दीन ऐबक की, नसीरुद्दीन की, बलबन की। तो राइट आंसर होगा रजिया सुल्तान अल्तमस की बेटी थी। ठीक है, और वे जो थी उत्तर भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासिका भी थी, याद रखिए। और उनका शासन जो था वो कब से कब तक था? 1236 से 1240 ईस्वी तक। ठीक, नेक्स्ट देखिए, वे दो वंशज कौन थे जिन्होंने खिलजी शासकों से तत्काल पहले और बाद में शासन किया?
तो खिलजी शासकों से पहले कौन था? गुलाम वंश था, और बाद में कौन था? तुगलक। ठीक है, तो राइट आंसर होगा गुलाम तथा तुगलक। नेक्स्ट देखिए, दिल्ली के खिलजी सुल्तान थे मंगोल, अफगान, तुर्क, एक जाट कबीला। तो दिल्ली के खिलजी सुल्तान कौन थे? तुर्क। स्वयं को दूसरा सिकंदर मीन सिकंदर सानी कहने वाला सुल्तान था। बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, सिकंदर लोदी। तो सिकंदर सानी किसने कहा था खुद को? अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट देखिए, सल्तनत वंश की विशालतम स्थायी सेना जिसका भुगतान सीधा राज्य द्वारा किया जाता था बनाई थी। इल्तुतमिश ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने, सिकंदर लोदी ने। तो ये जो सेना थी ये बनाई थी अलाउद्दीन खिलजी ने। बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट। नेक्स्ट देखिए, दक्षिण विजय करने का मिशन अलाउद्दीन खिलजी ने किसे सौंपा? तो ये मिशन सौंपा था मलिक काफूर को। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, बाजार विनियमन प्रणाली आरंभ की गई थी। बाजार विनियमन प्रणाली भी जो है आरंभ की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? तो वो भी थे अलाउद्दीन खिलजी। ठीक, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? हुसैन शाह, अमीर खुसरो, बारबक शाह, नानक। तो भारत का तोता या तूतिए हिंद भी कहा जाता है अमीर खुसरो को। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से बलबन से लेकर गयासुद्दीन तुगलक तक सभी सुल्तानों के संरक्षण का किसने उपभोग किया? बदायूनी, जियाउद्दीन बरनी, अमीर खुसरो या इब्न बतूता। तो राइट आंसर होगा अमीर खुसरो। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, किस कारण से मोहम्मद बिन तुगलक असफल व्यक्ति था? वह विक्षिप्त था, वह व्यावहारिक राजनेता नहीं था, उसने राजधानी दूसरे शहर को बनाया, उसने चीन के साथ युद्ध किया। तो मोहम्मद बिन तुगलक असफल व्यक्ति था क्योंकि वह एक व्यवहारिक राजनेता नहीं था। वर्तमान दौलताबाद, जहां मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से राजधानी को स्थानांतरित किया था, किसके समीप समीप स्थित है? मैसूर, औरंगाबाद, निजामाबाद या भोपाल? तो दौलताबाद जो है महाराष्ट्र का एक नगर है और इसका प्राचीन नाम जो था वो देवगिरी था और ये जो है अब औरंगाबाद जिला के पास समीप है, सॉरी स्थित है। ठीक है, औरंगाबाद जिले के समीप स्थित है। तो याद रखिए दौलताबाद का प्राचीन नाम जो था वो था देवगिरी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन था? तो ब्राह्मणों पर जिन्होंने जजिया लगाया था वो था फिरोज तुगलक।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारत में चमड़े की प्रतीक मुद्रा किसने प्रारंभ की? तो ये भी की थी मोहम्मद बिन तुगलक ने। मनियारों का राजकुमार किसे कहा जाता था? मनियारों का राजकुमार कहा जाता था मोहम्मद बिन तुगलक को। कुतुब मीनार को जैसे हम आज उसे देखते हैं अंततः पुनर्निर्माण किया गया था बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, सिकंदर लोधी, फिरोज तुगलक। तो इनमें तीन लोगों का जो है योगदान रहा कुतुब मीनार को बनाने में। सबसे पहले नींव जो डाली थी वो डाली थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, उसे कंप्लीट किया था इल्तुतमिश ने, और जो भी भूकंप वगैरह से जो भी उसमें क्षति हुई थी उसे पूरा किया था फिरोज तुगलक द्वारा। तो पुनर्निर्माण किसने किया था कुतुब मीनार का? फिरोज तुगलक ने। ठीक, नेक्स्ट देखिए, किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक शासन किया था? खिलजी, तुगलक, दास या लोधी वंश? तो सबसे ज्यादा समय तक जिसने शासन किया वो था तुगलक वंश। ठीक है, सबसे पहले हम बात करें खिलजी वंश की, तो खिलजी सबसे पहले आए थे दास वंश, सॉरी दास वंश का जो शासनकाल रहा वो रहा 1206 से 1290 ईस्वी तक। ठीक है, दास के बाद आए थे खिलजी, दास यानी कि गुलाम वंशी, तो गुलाम थे 1206 से 1290। उसके बाद आए थे खिलजी वंश जिसका कार्यकाल क्या था 1290 से 1320। ठीक है, फिर आया था तुगलक वंश जिनका शासन रहा 1320 से 1414 ईस्वी तक। ठीक है, एंड लास्ट में जो थे वो लोधी थे जिनका वो जो रहा 1451 से 1526 तक। तो सबसे ज़्यादा अगर बात करें शासनकाल की तो वो रहा तुगलक वंश का। तो राइट आंसर यहाँ पे होगा तुगलक वंश। नेक्स्ट देखिए, दिल्ली के सुल्तानों के वंशों को कला कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें चार ही ऑप्शन थे लेकिन पांचवा मैंने जोड़ रखा है ये लोधी। लोधी वंश जो था वो सबसे लास्ट में आया था, तो ये तो अलग ही है। इनमें देखते हैं सबसे पहले कौन सा आया था। तो हमें पता सबसे पहले आए थे गुलाम। ठीक है, गुलाम, एक क्वेश्चन हमने पढ़ा था कि खिलजी से पहले और खिलजी के बाद में कौन सा आया था। तो सबसे पहले गुलाम आया था, फिर खिलजी आया था, खिलजी के तुरंत बाद तुगलक आए थे और फिर सैयद और फिर लोधी। ठीक है, तो गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोधी। ठीक है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया? अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, जलालुद्दीन खिलजी या फिरोज तुगलक? सती प्रथा रोकने का प्रयास किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। नेक्स्ट देखिए, यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? मोरक्को, फारस, तुर्की, मध्य एशिया। इब्न बतूता जो था वो मोरक्को का निवासी था और इसने अपने स्वदेश लौटने का जो भी यात्रा का जो वर्णन था वो किया था रिहला नामक ग्रंथ में। ये पूछ लिया जाता है कई बार कि रिहला नामक ग्रंथ किसने लिखा था।
ठीक है, और एक चीज, इब्न बतूता मोरक्को का था, ये किसके शासनकाल में आया था ये भी पूछा जाता है, तो राइट आंसर होगा मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में जो है इब्न बतूता भारत आया था। नेक्स्ट देखिए, इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है एग्जाम में। तो इब्न बतूता जो है मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। नेक्स्ट देखिए, लोधी वंश का संस्थापक कौन था? इब्राहिम लोधी, दौलत खान लोधी, बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी। लोधी वंश का संस्थापक था बहलोल लोधी और जो आखिरी था लोधी वंश से वो था इब्राहिम लोधी। ठीक है, तो सी ऑप्शन जो है करेक्ट है यहाँ। नेक्स्ट देखिए, दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल कब समाप्त हुआ? तो अभी हमने पढ़ा कि जो लास्ट वाला जो था वो कौन था, मतलब आखिरी लोधी वंश का जो संस्थापक था कौन था, वो था इब्राहिम लोधी। और इब्राहिम लोधी की पराजय हुई थी पानीपत के प्रथम युद्ध में, जिसमें उसने बाबर ने जो है उसे हराया था। तो दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल कब समाप्त हो गया? 1526 ईस्वी में, जब पानीपत का युद्ध हुआ और उसमें इब्राहिम लोधी की हार हुई थी। तो बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिए, दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? तो राइट आंसर है लोधी वंश। ओके, नेक्स्ट देखिए, मिलान करना है कि किसने क्या बनाया है। तो लाल किला दिल्ली का शाहजहां, ये तो सभी को पता होता है। तुगलकाबाद किला, तुगलक से पता चल रहा है गयासुद्दीन तुगलक ने बनाया। होज खास, होज खास जो है ये बनवाया था फिरोज शाह तुगलक ने। ठीक है, और द सिटी ऑफ सिरी ये बनवाई थी अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर वो होगा वो होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय है? सर्वोच्च ईश्वर, सूफियों का गुरु, सभी सूफी संतों में सर्वश्रेष्ठ या सूफियों की आस्थाओं के लिए लड़ने वाला परंपरावादी शिक्षक। तो पीर जो होता है सूफी परंपरा में, ये होता है सूफियों का गुरु। ठीक है, दो होते हैं पीर, एक पीर होता है एक मुरीद होता है। पीर होता है गुरु और मुरीद होता है शिष्य, तो दोनों याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, सूफी आंदोलन मूलतः कहाँ से प्रारंभ हुआ? दिल्ली, लाहौर, काबुल या फारस पर्सिया। तो सूफी आंदोलन जो है प्रारंभ हुआ था पर्शिया से, और इसे जो है वर्तमान में क्या कहा जाता है, किस नाम से जाना जाता है? ईरान। ठीक है, पर्शिया को किस नाम से जानते हैं? ईरान के नाम से। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, सूफी आदेशों को किस नाम से जाना गया? चिश्ती, ओलिया, सिलसिला, शुक्रवर्दी। तो सूफी आदेशों को जाना गया सिलसिला के नाम से। अमीर खुसरो एक संगीतज्ञ था और सूफी संत, फारसी तथा हिंदी का लेखक और विद्वान, इतिहासकार उपयुक्त सभी। तो अमीर खुसरो यह सभी था, सूफी संत भी था, फारसी तथा हिंदी का लेखक और विद्वान भी था, इतिहासकार भी था, संगीतज्ञ भी था। तो राइट आंसर आएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट देखिए, मिलान करना है उनके भक्ति संप्रदायों से। ठीक है, सबसे पहले है शंकरदेव। शंकरदेव जो है किस संप्रदाय से थे? एक शरण धर्म से। जगजीवन जो थे वो सतनामी संप्रदाय से, लालगीन या लाल बेग जो थे वो अलखनामी संप्रदाय से, और गोविंद प्रभु जो थे वो महानुभाव पंथ से रिलेटेड थे। ठीक है, तो ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, सूफी संतों का मिलान करना है सिलसिलों के साथ। तो देखिए सबसे पहले है शेख निजामुद्दीन ओलिया, तो ये जो है किससे रिलेटेड है? चिश्तिया से। बहाउद्दीन जुकारिया सुहारवर्दी से, मियां मीर कादिरी से, सॉरी वेट, शेख निजामुद्दीन औलिया चिश्तिया से, बहाउद्दीन जकारिया सुहारवर्दी से, मियां मीर कादिरी से और अहमद सरहिंदी नक्शबंदी से रिलेटेड थे। ओके, तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलवार संतों का आविर्भाव निम्नलिखित में से किस आधुनिक राज्य से हुआ? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र। तो दो, दो धार्मिक आंदोलन जो फेमस हुए थे दक्षिण भारत में वो थे, एक था अलवार संत और दूसरा था नयनार संत। ठीक है, अलवार संत जो थे वो वैष्णव के भगत थे, विष्णु के, यानी कि उन्हें वैष्णव संत कहा जाता है, और नयनार को कहा जाता है शैव संत। ठीक है, और ये जो दोनों थे दक्षिण भारत में फेमस हुए, दक्षिण भारत के तमिल क्षेत्र में, तमिल क्षेत्र में कहाँ? तमिलनाडु में। ठीक है, तो राइट आंसर यहाँ पे आएगा तमिलनाडु। इसके अलावा ये याद रखिए कि अलवार जो थे वो वैष्णव संत थे, नयनार जो थे वो शैव संत थे। भक्ति प्रचारक शंकरदेव ने निम्न प्रादेशिक भाषाओं में से किसका उपयोग करके उसे लोकप्रिय बनाया था? असमिया, बंगला, ब्रिज भाषा, अवधि। तो राइट आंसर होगा असमिया भाषा को। ठीक है, शंकरदेव जो थे वो असम के धार्मिक सुधारक थे, तो उन्होंने जो है असमिया भाषा को लोकप्रिय बनाया था। नेक्स्ट देखिए, शिवाजी के समसामयिक मराठा संत का नाम था। तो शिवाजी के जो समकालीन थे मराठा संत, उनका नाम था संत तुकाराम। इसके अलावा शिवाजी के गुरु का नाम पूछा जाता है तो रामदास जो थे वो छत्रपति शिवाजी के गुरु थे। ठीक है, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, एनालेक्टस पवित्र ग्रंथ है शिंतो धर्म का, टाओ धर्म का, कन्फ्यूशियन धर्म का या जूड़ा धर्म का। तो एनालेक्टस जो है ये पवित्र धर्म है कन्फ्यूजवाद यानी कि कन्फ्यूशियन धर्म का। नेक्स्ट देखिए, विजयनगर राज्य की स्थापना किसने की? तुल्लव, संगम, सालुव, देवराय। तो विजयनगर राज्य की स्थापना की थी संगम वंश के शासक हरिहर और बुक्का ने 1336 ईस्वी में। ठीक है, तो ये किससे रिलेटेड थे? संगम वंश से। नेक्स्ट देखिए, विजयनगर के शासकों ने प्रोत्साहित किया किसकी, किस किस भाग, भाषा को जो है विजयनगर के शासकों ने प्रोत्साहित किया था? तो चार भाषाएं थी जिसे विजयनगर के शासकों ने प्रोत्साहित किया था, वो थी कन्नड़, तमिल, तेलुगु और संस्कृत। तो यहाँ पे राइट आंसर आएगा तमिल, तेलुगु और संस्कृत को। ठीक है, इसके अलावा कन्नड़ भी थी, ये भी याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, गोवा के महत्वपूर्ण किले को बहमनियों से छीनने वाला प्रथम विजयनगर शासक कौन था? तो गोवा को बहमनियों से छीनने वाला प्रथम विजयनगर शासक था हरिहर द्वितीय। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, 1420 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य में आने वाले इटली के यात्री का नाम था Edoardo Barbosa, Niccolo de Conti, Abdul Razzaq, Domingos Paes. तो इटली का यात्री जो विजयनगर साम्राज्य में भारत आया था 1420 ईस्वी में, वो था निकोलो डी कॉन्टी। ओके, और ये किसके शासनकाल में आया था ये भी याद रखिए, ये आया था देवराय प्रथम के शासनकाल में भारत आया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृष्ण देवराय ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? मिताक्षरा, राजतरंगिणी, कर्पूर मंजरी या अमुक्त माल्यद? तो देखिए इसने जो है कृष्ण देवराय ने तेलुगु भाषा में अमुक्त माल्यद नामक बुक लिखी थी और एक इसने संस्कृत में भी लिखी थी, संस्कृत में लिखी थी जाम्बवती कल्याणम। ठीक है, जाम्बवती कल्याणम भी लिखी थी इन्होंने संस्कृत में और तेलुगु भाषा में अमुक्त माल्यद। ठीक है, तो राइट आंसर यहाँ पे आएगा अमुक्त माल्यद। नेक्स्ट देखिए, तेलुगु कृति अमुक्त माल्यद का लेखक कौन था? कृष्णदेव राय। निम्न में से कौन सी साहित्यिक कृति कृष्णदेव राय ने लिखी? तो राइट आंसर अमुक्त माल्यद। अमुक्त माल्यदम किसका कार्य है? कृष्णदेव राय का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल कहते हैं चंद्रगिरी, हलेबिदु, हम्पी या कोंडावीडु। तो आजकल जो है, जो मध्यकालीन नगर था विजयनगर का, वो उसे जाना जाता है हम्पी के नाम से। और हम्पी कहाँ पर है? ये कर्नाटक में है। ओके, ये जो था हम्पी जो भी नगर है, ये उस समय विजयनगर का, विजयनगर की राजधानी था। ठीक, नेक्स्ट देखिए, तालीकोटा की प्रसिद्ध लड़ाई कब हुई थी? पंद्रह सौ पैंसठ, पिछहत्तर, पिचासी या पंद्रह सौ सत्तर। इंपॉर्टेंट है ये, तालीकोटा की लड़ाई हुई थी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। किस किस के बीच में हुई थी? ये हुई थी विजयनगर साम्राज्य और दक्षिण के राज्य थे बीजापुर, बीदर, अहमदनगर और गोलकुंडा, इनके बीच में लड़ा गया था ये युद्ध। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, मरमर विधि से गोल गुंबद का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया था? तो मरमर विधि से गोल गुंबद का निर्माण किया था महमूद आदिल शाह द्वितीय ने। ये भी पूछ लेना, सिर्फ गोल गुंबद का निर्माण किसने किया था? मोहम्मद आदिल शाह द्वितीय ने। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित बहमन शासकों में से बीजापुर में प्रसिद्ध गोल गुंबद का निर्माण किसने किया था? मोहम्मद आदिल शाह ने। बीजापुर में है गोल गुंबद।
नेक्स्ट देखिए, गोल गुंबज कहाँ पर है? कोणार्क, हैदराबाद, पुरी, बीजापुर। तो गोल गुंबद है बीजापुर में। नेक्स्ट देखिए, बीजापुर अपनी किस चीज के लिए जाना जाता है? गोल गुंबद के लिए। निम्नलिखित में से किस राजवंश ने बीजापुर में स्वतंत्र शासन की स्थापना की? तो बीजापुर में स्वतंत्र शासन की स्थापना की आदिल शाही ने। निम्नलिखित में से उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? विजय स्तंभ का निर्माण कराया था राणा कुंभा ने। ठीक है, और इसे जो है विजय स्तंभ को कीर्ति स्तंभ के नाम से भी जाना जाता है। तो ये भी पूछ सकते हैं कि कीर्ति स्तंभ का किसने निर्माण कराया था, तो राणा कुंभा ने ही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया? राणा कुंभा ने। निम्नलिखित में से किसने बीदर में मदरसे का निर्माण करवाया था? तो बीदर में मदरसे का निर्माण करवाया था महमूद गवां ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुविख्यात कोहिनूर हीरा किस खान से निकाला गया था? उड़ीसा, छोटा नागपुर, बीजापुर, गोलकुंडा। तो कोहिनूर हीरा जो है वो निकला था गोलकुंडा के खान से, तो राइट आंसर आएगा गोलकुंडा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का प्रथम मुगल बादशाह कौन था? शाहजहां, हुमायूं, बाबर या अकबर? भारत का प्रथम मुगल बादशाह था बाबर। ठीक है, बाबर ने जो है सबसे पहले किसे हराया था? इब्राहिम लोदी को पानीपत के प्रथम युद्ध में। तो मुगल काल की जो है नींव किसने डाली थी? बाबर ने डाली थी। ओके, नेक्स्ट देखिए, पानीपत की पहली लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? 1526 में। 1526 में पहली लड़ाई हुई थी। दूसरी लड़ाई पानीपत की हुई थी 1556 में और 1761 में जो है पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ी गई थी। ठीक है, तो राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट देखिए, बाबर ने तुझके बाबरी नामक अपने संस्मरण किस भाषा में लिखे थे? बाबर ने जो है तुझके बाबरी, जिसे बाबरनामा भी कहा जाता है, ये किस भाषा में था? ये था तुर्की भाषा में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, दिल्ली में मुगल साम्राज्य की नींव निम्नलिखित में से किस लड़ाई के परिणाम स्वरूप पड़ी? तो राइट आंसर होगा मुगल साम्राज्य, दिल्ली में मुगल साम्राज्य की नींव। तो हमें पता है दिल्ली का जो भी आखिरी जो वंश था वो था लोधी वंश, उसके बाद मुगल साम्राज्य आया था और ये नींव पड़ी थी पानीपत की पहली लड़ाई के बाद। ठीक है, और इस युद्ध में जो है बाबर ने पहली बार तुलगमा, तुलगमा युद्ध नीति का प्रयोग किया था। तो ये पूछ सकते हैं तुलगमा युद्ध नीति का प्रयोग किसने किया था या किस युद्ध में किया था? ठीक है, बाबर ने किया था ये। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से मिलान करना है, समकालीन मुगल बादशाह के साथ मिलान जो गलत है वो बताना है, जो मिलान गलत है वो बताना है हमें। राणा सांगा बाबर से बिल्कुल ठीक है, पृथ्वीराज चौहान अकबर से ये गलत है, जुझार सिंह शाहजहां से, जसवंत सिंह औरंगजेब से। पृथ्वीराज चौहान और अकबर जो है आ, वो समकालीन नहीं है, तो बी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट देखिए, भारत में सबसे पहले तोपखाने का प्रयोग किसने किया था?
तो सबसे पहले तोपखाने का प्रयोग किया था बाबर ने। ठीक है, इसके अलावा याद रखिए बाबर ने जो है भारत पर टोटल पांच बार आक्रमण किया था और बाबर को ही जो है मुंबईया नामक जो पद शैली है उसका जन्मदाता माना जाता है। खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा पराजित किया जाने वाला राजपूत राजा था। तो खानवा का युद्ध हुआ था 1527 में बाबर और राणा सांगा के बीच, जिसमें बाबर की विजयी हुई थी और राणा सांगा हार गए थे। तो राइट आंसर यहाँ पे देखिए यही पूछा है कि किसको पराजित किया था बाबर ने खानवा के युद्ध में? राणा सांगा को। इसकी डेट याद रखिए, ये भी पूछी जाती है, 1527 में हुआ था ये। बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? बाबर की मृत्यु हुई थी आगरा में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, पुराना किला किसने बनवाया? पुराना किला बनवाया था शेरशाह ने। ठीक है, 1540 ईस्वी में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया गया था? दोरा, सूरजगढ़, कन्नौज या चौसा? तो कन्नौज के युद्ध के बाद जो है हुमायूं को जो है, वेट, हाँ ठीक है, हुमा कन्नौज के युद्ध के बाद जो है हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया गया था। इसके अलावा याद रखिए पंद्रह सौ उनतालीस में एक युद्ध हुआ था, चौसा का युद्ध। चौसा का युद्ध पूछ लिया जाता है। और 1540 में जो कन्नौज का युद्ध हुआ उसमें हुमायूं को जो है हिंदुस्तान से बाहर किया गया था। ओके, और चौसा का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था? शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में हुआ था, जिसमें शेरशाह सूरी ने हुमायूं को पराजित किया था और शेरशाह की उपाधि धारण की थी। पहले उसका नाम क्या था? शेर खान था। उसके बाद जो है उसने शेरशाह की उपाधि धारण की थी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हुमायूं को किस लड़ाई में पराजय के बाद भारत से भागना पड़ा था? तो राइट आंसर होगा कन्नौज की लड़ाई के बाद। कन्नौज का युद्ध किस वर्ष में लड़ा गया था? कन्नौज का युद्ध हुआ था 1540 में। ठीक है, 1526 में पानीपत की लड़ाई हुई थी, पंद्रह में चौसा का युद्ध हुआ था। तो कन्नौज का युद्ध था 1540 में। नेक्स्ट देखिए, दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? दिल्ली में हुमायूं का मकबरा जो है बनवाया था हुमायूं की पत्नी हाजी बेगम ने। तो राइट आंसर यहाँ पे हाजी बेगम होगा। मेधावी राजस्व अधिकारी टोडरमल ने किसके अधीन सेवा की थी? तो वो टोडरमल ने जो है, ये तो सबको पता है कि अकबर के अधीन भी की थी टोडरमल ने, लेकिन उससे पहले जो है उसने शेरशाह के अधीन जो है सेवा की थी। तो यहाँ पे शेरशाह आएगा। नेक्स्ट देखिए, कलानौर में राज्याभिषेक के समय अकबर की आयु कितनी थी? तो राइट आंसर होगा तेरह वर्ष। नेक्स्ट देखिए, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया था? बंदायूनी, अबुल फजल, इब्न बतूता, बाबर। तो महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था बंदायूनी ने।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया था? रामायण का अनुवाद भी फारसी में बंदायूनी ने ही किया था। महाभारत का भी और रामायण दोनों का ही जो है फारसी में अनुवाद किया था बंदायूनी ने। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नोक्त में से किसने अकबर की जीवन कथा लिखी है? अबुल फजल, फैजी, अब्दुल नबी खां, बीरबल। तो अकबर की जीवन कथा लिखी है अबुल फजल ने, जिसे अकबर नामक, अकबरनामा के नाम से जाना जाता है। तो ये किसने लिखी थी? अबुल फजल ने। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, वह प्रसिद्ध जैन विद्वान कौन था जिसका अकबर बहुत सम्मान करते थे? तो राइट आंसर होगा हरि विजय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीन इलाही बनाने का मूल उद्देश्य था विश्व बंधुत्व, वैश्विक निष्ठा, वैश्विक मैत्री, वैश्विक भरोसा। तो राइट आंसर है विश्व बंधुत्व। आईने अकबरी पुस्तक का लेखक कौन है? अबुल फजल। ठीक है, अकबरनामा किसने लिखा था? अबुल फजल ने लिखा था ये भी। आईने अकबरी जो है, अकबरनामा जो एक ग्रंथ है, इसी ग्रंथ का तीसरा खंड है जिसे आईने अकबरी के नाम से जाना जाता है। तो ये दोनों ही जो है अबुल फजल ने लिखी है। हल्दी घाटी की लड़ाई किन के बीच लड़ी गई थी? तो हल्दी घाटी की लड़ाई लड़ी गई थी अकबर और राणा प्रताप सिंह के बीच में। कब हुई थी ये लड़ाई? 1576 ईस्वी में लड़ी गई थी मेवाड़ के शासक राणा प्रताप और अकबर के बीच में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, मनसबदारी प्रणाली किसने आरंभ की थी? मनसबदारी प्रणाली आरंभ की थी अकबर ने। निम्न में से किसने मनसबदारी व्यवस्था का सूत्रपात किया था? अकबर ने। फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने किया? फतेहपुर सीकरी का निर्माण भी अकबर ने ही करवाया था। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है? जो फतेहपुर सीकरी में नहीं है वो बताना है, तो वो है मोती मस्जिद। मोती मस्जिद जो है वो फतेहपुर सीकरी में नहीं है। ठीक है, बाकी तो तीनों है, पंचमहल है, सलीम चिश्ती का मकबरा है, मरियम पैलेस है, ये तीनों ही जो है फतेहपुर सीकरी में है। सबसे पहले पंचमहल देखिए, पंचमहल जो है ये किसका मकबरा है? ये सलीम चिश्ती का मकबरा है। ठीक है, उसके बाद है और मोती मस्जिद, हाँ मोती मस्जिद जैसे इसमें राइट आंसर था। मोती मस्जिद कहाँ पर स्थित है? ये दिल्ली तथा आगरे के किले में स्थित है। ठीक है, फतेहपुर सीकरी में नहीं है ये। नेक्स्ट देखिए, अकबर अपना धार्मिक विचार विमर्श कहाँ करता था? जोधाबाई महल, पंचमहल, इबादत खाना या बुलंद दरवाजा? धार्मिक विचार विमर्श करता था इबादत खाना में, तो राइट आंसर इबादत खाना। नेक्स्ट देखिए, प्रयाग नगर को इलाहाबाद अल्लाह का नगर नाम किस किसने दिया था?
तो प्रयाग नगर को जो है ये नाम दिया था अकबर ने, ठीक है, जिसे इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था, लेकिन फिर से चेंज कर दिया गया है उसका नाम। तो आगे देखिए, अकबर के आरंभिक दिनों में उसका रीजेंट कौन था, संरक्षक कौन था? बैरम खां। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अकबर का अभिरक्षक कौन था? बैरम खान। निम्नलिखित में से किस शासक ने जजिया समाप्त किया था? जजिया समाप्त किया था अकबर ने। ठीक, नेक्स्ट देखिए, जब्ती प्रणाली के अंतर्गत वास्तविक उत्पादन का कितना अंश राज्य की मांग के रूप में निर्धारित किया गया था? तो राइट आंसर होगा एक तिहाई भाग। अकबर का प्रसिद्ध राजस्व मंत्री कौन था? राजस्व मंत्री था अकबर का टोडरमल। ठीक, अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का मूल नाम क्या था? तानसेन का नाम था रामतनु पांडे। दीन इलाही एक नया धर्म निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया था? दीन इलाही जो एक धर्म था ये शुरू किया था अकबर ने। ठीक है, और इसके प्रथम अनुयायी भी पूछ लिए जाते हैं दीन इलाही के, तो इसके प्रथम अनुयायी कौन थे? बीरबल थे। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन दीन इलाही का सदस्य बना था? राजा बीरबल। अकबर के एकमात्र किस दरबारी ने दीन इलाही को स्वीकार किया? बीरबल ने। निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति निरक्षर था? तो अनपढ़ राजा जो है किसे कहा जाता है? अकबर को, जो पढ़ा लिखा नहीं था। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से सही जोड़ा कौन सा है? सही जोड़ा बताना है इसमें। बैरम खां अकबर है, ये तो हमें पता ही है, तो सही जोड़ा यही है, बैरम खां अकबर। ओके, बैरम खां जो था वो अकबर का संरक्षक था। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट को Hindi गीतों की रचना का श्रेय प्राप्त है? तो अकबर। जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? तो राइट आंसर होगा अकबर। ठीक है, सोलह सौ ईस्वी में जब ईस्ट इंडिया गठन का गठन हुआ था, कब हुआ था ईस्ट इंडिया का गठन ये भी पूछ लेते हैं। इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को रानी एलिजाबेथ प्रथम के समय में जो है ईस्ट इंडिया का गठन हुआ था, उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? अकबर। निम्न में से कौन सा अकबर द्वारा अपनाया गया सुधार उपाय नहीं है? दाग, मनसबदारी प्रणाली, इक्ता प्रणाली, जब्ती। तो जो उपाय अकबर द्वारा सुझाए गए थे वो थे दाग, मनसबदारी प्रणाली और जब्ती। इक्ता प्रणाली जो है वो अकबर ने नहीं अपनाई थी, तो राइट आंसर यहाँ पे इक्ता प्रणाली होगा। इक्ता प्रणाली जो थी इसकी शुरुआत की थी इल्तुतमिश ने। तो याद रखिए, डायरेक्ट ये भी पूछ लेते हैं कि इक्ता प्रणाली की शुरुआत किसने की थी? इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट देखिए, किसके शासनकाल में तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी? तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की थी अकबर के शासनकाल में।
तो वही है अकबर के। जहांगीर का अर्थ क्या है? जहांगीर का अर्थ होता है विश्व विजेता। अकबर के जो पुत्र हुए सलीम, उसने जो है ये उपाधि धारण की थी। जहांगीर के नाम से ही जाना जाता है उन्हें विश्व विजेता। निम्न में से किन मुगल सम्राटों ने स्वयं अपनी आत्मकथा लिखी है? तो बाबर और जहांगीर ने जो है अपनी आत्मकथा लिखी है। बाबर ने लिखी थी बाबरनामा, जो तुर्की भाषा में थी, और इसके अलावा जहांगीर ने लिखी थी तुजके जहांगीरी, जो किस भाषा में थी? फारसी भाषा में थी। तो याद रखिए बाबर और जहांगीर ने अपनी आत्मकथा स्वयं लिखी है। चित्रकारी किसके शासनकाल के दौरान अपने उच्चतम स्तर पर पहुंची? तो राइट आंसर होगा जहांगीर के शासनकाल में। नेक्स्ट देखिए, इंग्लैंड के तत्कालीन राजा जेम्स प्रथम द्वारा जहांगीर के शाही दरबार में राजदूत के रूप में निम्नलिखित में से किसको भेजा गया था? जहांगीर के शासनकाल में जो है कौन आया था भारत? जॉन हॉकिंस। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, किस मुगल शहंशाह ने तंबाकू के प्रयोग का निषेध किया? तंबाकू के प्रयोग पर जो है रोक किसने लगाई थी? जहांगीर ने। किस मुगल शहंशाह ने मुगल राजधानी आगरा से दिल्ली स्था, स्थानांतरित की थी? शाहजहां ने की थी ये। शाहजहां का प्रसिद्ध तख्ते ताउस सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में कौन ले गया था? तो शाहजहां का जो तख्ते ताउस था वो लेके गया था फारसी आक्रामक नादिर शाह। ठीक है, तो राइट आंसर यहाँ पे होगा फारसी आक्रामक नादिर शाह जो है उनका तख्ते ताउस जो है सत्रह सौ उनतालीस में ले गया था। ठीक, नेक्स्ट देखिए, विश्व प्रसिद्ध तख्ते ताउस निम्नलिखित में से किस मुगल भवन में रखा गया था? दिल्ली के लाल किले के दीवाने आम में रखा गया था। मोती मस्जिद किस नगर में स्थित है? मोती मस्जिद जो है ये आगरा में है। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था? संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था औरंगजेब ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से औरंगजेब का सॉरी उत्तराधिकारी कौन था? औरंगजेब का उत्तराधिकारी था मुअज्जम। ठीक है, तो राइट आंसर होगा मुअज्जम। निम्नलिखित मुगल भवनों में से किस में यह अनन्य विशेषता बताई जाती कि वह लंबाई और चौड़ाई में बिल्कुल बराबर है? तो ये जो है ये विशेषता बताई जाती है ताजमहल की, कि ताजमहल जो है लंबाई और चौड़ाई में जो है बिल्कुल बराबर है। नेक्स्ट देखिए, सॉरी, भारत में बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? बीबी का मकबरा जो है ये है औरंगाबाद में, महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद में स्थित है।
ताजमहल किसके द्वारा बनवाया गया था? ताजमहल बनवाया गया था शाहजहां के द्वारा। ताजमहल किसके द्वारा बनवाया गया था? शाहजहां के द्वारा। ताजमहल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? जो सही नहीं है वो बताना। यह एक भव्य मकबरा, ये बिल्कुल सही है। इसका निर्माण शाहजहां ने किया था, ये भी सही है। यह आगरा फोर्ट के बाहर स्थित है, ये भी सही है। इन पर उन कारीगरों के नाम उत्कीर्ण है जिन्होंने इसका निर्माण किया, ये सही नहीं है, तो डी ऑप्शन जो है गलत है। निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान भारत में एक रुपए का सिक्का टकसालित किया गया? तो भारत में एक रुपए का सिक्का टकसालित किया गया था शेरशाह सूरी के शासनकाल में। ठीक है, तो right answer Sher Shah Suri. Okay, next देखिए, शेरशाह सूरी द्वारा निर्मित ग्रैंड ट्रैक रोड पंजाब को किसके साथ जोड़ती है? तो पंजाब को पूर्व बंगाल के साथ जोड़ती है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, शेरशाह की मृत्यु कहाँ लड़ते हुई, लड़ते हुए हुई थी? तो शेरशाह की मृत्यु जो है ये हुई थी कालिंजर में, कालिंजर में हुई थी 1545 ईस्वी में। ठीक है, कालिंजर अभियान के दौरान हुई थी 1545 में। नाना फडणवीस का मूल नाम था, नाना फडणवीस का मूल नाम था बालाजी जनार्दन भानु। शिवाजी का गुरु कौन था? शिवाजी का गुरु था रामदास। उस मराठा राजा का नाम बताइए जो औरंगजेब से बहादुरी से लड़ा। जो औरंगजेब से बहादुरी से लड़ा था वो था शिवाजी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने निम्न में से किसको भेजा था? तो राजा जयसिंह को भेजा था। नेक्स्ट देखिए, शिवाजी को पकड़ने के लिए औरंगजेब द्वारा किस जनरल को भे, भेजा गया था? किस जनरल को भेजा गया था? तो वो थे शाइस्ता खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा? शिवाजी ने जो है दो बार सूरत को लूटा था, पहली बार 1664 में और दूसरी बार 1670 में। 1700 ईस्वी में राजा राम की मृत्यु के बाद मराठों ने मुगलों के विरुद्ध युद्ध उसकी वीर पत्नी के नेतृत्व में जारी रखा। तो राइट आंसर होगा ताराबाई। ठीक है, शिवाजी का राज्य अभिषेक हुआ था 1674 ईस्वी में। शिवाजी के राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो ये थी रायगढ़। शिवाजी के राज्य की राजधानी थी रायगढ़ और यहीं पर जो है उनका राज्य अभिषेक हुआ था 1674 में। यूरोपियन शक्ति पहचानिए जिसने, जिससे शिवाजी ने तोपें और गोला बारूद प्राप्त किए थे। तो ये तोपें जो थी आ, शिवाजी ने फ्रांसीसी, पुर्तगाली और अंग्रेजों से खरीदी थी, मतलब तीनों से ही खरीदी थी। उनके पास जो एक खुद का एक छोटा तोपखाना था जिसमें लगभग 200 तोपें थी और ये तोपें जो है इन तीनों से ही खरीदी थी उसने। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नाना साहब के नाम से कौन प्रसिद्ध था? नाना साहब के नाम से प्रसिद्ध था बालाजी बाजीराव। ओके, ये जो थे बा-, बाजीराव प्रथम के पुत्र थे। नेक्स्ट देखिए, पेशवाओं का संस्थापक निम्नलिखित में से कौन था? पेशवाओं का संस्थापक था बालाजी विश्वनाथ। तो मराठा राज्य में जो पेशवा व्यवस्था थी वो किसके साथ शुरू हुई थी? बालाजी विश्वनाथ के साथ शुरू हुई थी। ठीक है, या फिर ये पूछ ले कि मराठा राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है, तो बालाजी विश्वनाथ को। नेक्स्ट देखिए, जिस समय 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों का हराया, उस समय दिल्ली का शासक कौन था? तो उस समय दिल्ली का शासक था शाह आलम द्वितीय। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कौन सी संधि द्वारा समाप्त हुआ था? तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो 1775 से 82 तक चला था, ये समाप्त हुआ था सालबाई की संधि के साथ। ओके, और किस किस के बीच में हुई थी संधि? याद रखिए, अंग्रेज और महादजी सिंधिया के बीच जो है ये संधि हुई थी सालबाई की। ठीक, पेशवा प्रथा ब्रिटिश द्वारा किस पेशवा के काल में समाप्त की गई? तो पेशवा प्रथा जो है ये समाप्त की गई थी बाजीराव द्वितीय के काल में। ओके, नेक्स्ट और क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए, आदि ग्रंथ का समायोजन किसने किया? गुरु अर्जुन देव ने। औरंगजेब ने बीबी का मकबरा का निर्माण सोलह सौ उनासी ईस्वी में। किस गुरु ने विद्रोही मुगल राजकुमार की सहायता धन व मन से की थी? गुरु अर्जुन देव ने। किसे रंगीला बादशाह कहा जाता है? मोहम्मद शाह को। सामूगढ़ का युद्ध कब हुआ? सोलह सौ अट्ठावन में। सलहर के युद्ध में मुगल सेना को किसने हराया था? शिवाजी ने। खजुराहो के मंदिर मध्य प्रदेश में। किस पुरोहित मंदिर की आरंभिक कल्पना तथा निर्माण सूर्यवर्मन द्वितीय के राज्यकाल में हुआ? अंकोरवाट का मंदिर। शिवाजी की मृत्यु हुई थी बारह अप्रैल सोलह सौ अस्सी में। सलहर का युद्ध हुआ था सोलह सौ बहत्तर में। अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था? आठ बार। सबसे पुराना वाद्य यंत्र वीणा। गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की नींव डाली सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। अमरावती बौद्ध स्तूप कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। भारत पर आक्रमण करने वाले किस ईरानी शासक को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है? नादिर शाह को। माधव राय नारायण पेशवा कब बने? सत्रह सौ इकसठ में। हैदर अली मैसूर के शासक बने सत्रह सौ इकसठ में। गुरु नानक का जीवन परिचय किस सिख गुरु ने लिखा है? गुरु अर्जुन देव ने। चेतक घोड़ा किससे संबंधित है? राणा प्रताप से।
सैयद बंधुओं का पतन किसके समय हुआ था? मोहम्मद शाह के समय। शिवाजी के समय कितना राजस्व वसूला जाता था? भू राजस्व का 33 परसेंट। भारत का अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर का मकबरा कहाँ स्थित है? यह रंगून, म्यांमार में। किस सिख गुरु ने फारसी भाषा में जफरनामा लिखा? गुरु गोविंद सिंह ने। नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया सत्रह सौ उनतालीस में। फर्रुखसियर किसके सहयोग से मुगल बादशाह बना? सैयद बंधु के। औरंगजेब के शासनकाल में बंगाल का नवाब कौन था? मुर्शिद कुली खां। जहांगीर की पत्नी नूरजहां का वास्तविक नाम मेहरुनिसा। नादिर शाह कहाँ का शासक था? ईरान का। बीजगणित के क्षेत्र में अपने विशेष योगदान के लिए किसे जाना जाता है? भास्कर को। हवा महल जयपुर में है। आगरा की जमा, जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया है? जहां आरा ने। किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? अवैध के शासक। बड़ा इमामबाड़ा लखनऊ में है। कौन सा शहर चोल राजाओं की राजधानी था? तंजोर। बारहवीं सदी के राष्ट्रकूट वंश के पांच शिलालेख किस राज्य से मिले? कर्नाटक। पांड्य समाज साम्राज्य की राजधानी मदुरई। गीत गोविंद जयदेव ने लिखी थी ये। चंदावर का युद्ध जो है ये जयचंद और मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था। सर्वप्रथम जजिया कर लगाने का श्रेय किसे दिया जाता है? मोहम्मद बिन कासिम को। दिल्ली का किसका पुराना नाम है? दिल्ली का। दिल्ली का। चोलों का राज्य कहाँ तक फैला था? कोरोमंडल तट व दक्कन के कुछ भाग तक। लिंगराज मंदिर की नींव किसने डाली? ययाति केसरी ने। पल्लवों का एकाश्मीय रथ कौन सी जंग मिला? महाबलीपुरम में। चोल युग में सोने के सिक्के क्या कहलाते थे? कुलंजू। चोल युग किसके लिए प्रसिद्ध था? ग्रामीण सभाओं के लिए। तराइन का प्रथम युद्ध पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी। तंजोर में स्थित राजराजेश्वर मंदिर किस देवता का है? शिवजी का। कांची के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने किया? नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। जगन्नाथ मंदिर जो है ये उड़ीसा में है। तीन मुख वाली ब्रह्मा विष्णु महेश की मूर्ति एलिफेंटा गुफा में है। तराइन के द्वितीय युद्ध में हार हुई थी पृथ्वीराज चौहान की। भारत पर सर्वप्रथम अरब आक्रमण किसने किया था? मोहम्मद बिन कासिम ने। चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य मूर्तियों में देवाकृति कैसी थी? चतुर्भुज। चालुक्य विक्रम संवत का शुभारंभ किसने किया था? विक्रमादित्य सिक्स्थ ने। भगवान नटराज का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? चिदम्बरम। महमूद गजनवी का प्रसिद्ध आक्रमण कौन सा था? सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण। चालुक्य वंश का सबसे प्रतापी राजा पुलकेशिन द्वितीय। प्रशासन के क्षेत्र में चोल वंश की मुख्य देन क्या थी? सुसंगठित स्थानीय स्वशासन। महमूद गजनवी के आक्रमण के फलस्वरूप कौन सा शहर फारसी संस्कृति का केंद्र बना? लाहौर। चोल राजाओं ने किस धर्म का संरक्षण प्रदान किया? शैव धर्म का। राजपूत काल कब से कब तक माना जाता है? छठी सदी से बारहवीं सदी तक। होयसल स्मारक कहाँ है? मैसूर व बेंगलोर में। किस राष्ट्रकूट शासक ने पहाड़ी काटकर एलोरा के विश्वविख्यात कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था? कृष्ण प्रथम ने। काव्य मीमांसा नामक ग्रंथ लिखा है राजशेखर ने। कायस्थों का एक जाति के रूप में प्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? ओशनम स्मृति में।
चोल वंश का संस्थापक विजयपाल पहले किसका सामंत था? पल्लवों का। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में। किस वंश के शासक के पास एक शक्तिशाली नौ, नौसेना थी? चोल वंश के पास। मोहम्मद गजनवी ने गुजरात के प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर को कब लूटा? एक हजार चौबीस ईस्वी में। पल्लवों की राजभाषा संस्कृत। राष्ट्रकूट साम्राज्य का संस्थापक दंती दुर्ग। श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला प्रसिद्ध राजा कौन था? राजेंद्र प्रथम। महाभारत का भारत वेणता के नाम से किसने तमिल भाषा में अनुवाद किया था? पेरुंदवेनार ने, ठीक है, तमिल में। राजेंद्र चोल द्वारा बंगाल अभियान के समय बंगाल का शासक कौन था? महिपाल। दक्षिण भारत का तकोलम का युद्ध किस किस के मध्य हुआ? चोल वंश व राष्ट्रकूटों के मध्य। जयदेव किसके सभा को अलंकृत करते थे? लक्ष्मण सेन की। किस नाटक के कुछ अंश ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद पर लिखे हैं? हरिकेली। मोहम्मद गोरी किस वंश का शासक था? संशवनी। विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ में। तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे में। रामचरितमानस की रचना संध्याकर नंदी ने, रामचरित की रचना सॉरी। कौन से राजवंश के शासक अपने शासनकाल में उत्तराधिकारी नियुक्त कर देते थे? चोल वंश। वाहिंद का युद्ध कब व किस किस के बीच लड़ा गया? महमूद गजनवी व आनंदपाल के बीच। ब्लैक पगोडा कोणार्क में है ये। खजुराहो में स्थित मंदिरों का निर्माण किसने कराया? चंदेल शासकों ने। मामलपुरम किसका समानार्थी है? महाबलीपुरम का। राष्ट्रकूटों का पतन किसने किया था? तैलप द्वितीय ने। मिहिर भोज का पुत्र कौन था? महेंद्रपाल। किस शासक ने अरब सागर में भारतीय नौसेना की सर्वोच्चता स्थापित की? राजराज प्रथम ने। चोल युग में कड़ीमई का अर्थ क्या है? भूराजस्व लग, या लगान। तोमर वंश का संस्थापक राजा अनंगपाल। रुद्रवा किस राजवंश की प्रसिद्ध महिला शासक थी? काकतीय वंश की। किस पाल शासक को गुजराती कवि सोढल ने उत्तरापथ स्वामीन कहा? धर्मपाल ने। ऐहोल का लाड का मंदिर किस देवता का है? सूर्य देवता का। किसने सोमपुर महावीर का निर्माण करवाया? धर्मपाल ने। सात सौ बारह ईस्वी में सिंध पर मोहम्मद बिन कासिम के आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? दाहिर। लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर में स्थित है। राजस्थान के इतिहास का प्रणेता किसे माना जाता है? कर्नल टोड को। होयसल की राजधानी द्वार समुद्र। शहनामा के रचयिता फिरदोशी। किस राजवंश ने श्रीलंका व दक्षिण पूर्वी एशिया को जीता? चोल वंश ने। महमूद गजनवी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? सत्रह बार। कोणार्क में स्थित सूर्यदेव मंदिर के संस्थापक कौन थे? नरसिंह। भारत पर प्रथम तुर्क आक्रमण किसने किया? महमूद गजनवी के पिता सुबुक्तगीन ने। चोल शासकों के समय बनी प्रतिमाओं में सबसे विख्यात कौन सी प्रतिमा थी? नटराज शिव की कांस्य प्रतिमा। तैलप द्वितीय ने किस नदी में आत्महत्या की थी? तुंगभद्रा नदी में। राजराजा प्रथम का मूल नाम क्या था? अरिमोल वर्मन। यादव सम्राटों की राजधानी देवगिरी। चोल साम्राज्य का संस्थापक विजयपाल। हिंदू शाही राज्य की राजधानी उद्भांडपुर या औहिंद। सेन वंश की स्थापना की थी सामंत सेन ने। अलवर के संस्थापक अजयपाल।
चोल युग में युद्ध में विशेष पराक्रम दिखाने वाले योद्धा ने कौन सी उपाधि दी जाती है? क्षत्रिय शिखमणि। प्रसिद्ध दिलवाड़ा जैन मंदिर कहाँ स्थित है? माउंट आबू पर। किस शासक को राय पिथौरा कहा जाता है? पृथ्वीराज चौहान को। महमूद गजनवी का राज दरबारी कवि कौन था? फिरदोशी। महमूद गोरी ने ग्यारह सौ पिचहत्तर ईस्वी में भारत पर पहला आक्रमण किस राज्य के विरुद्ध किया था? मुल्तान। द्रविड़ शैली के मंदिर में गोपुरम का क्या अर्थ है? तीरण के ऊपर बने अलंकृत व बहुमंजिला भवन। हिंदू विधि पर मिताक्षरा नामक पुस्तक किसने लिखी? विज्ञानेश्वर ने। विचित्र चित्त की उपाधि किस पल्लव वंश के शासक ने धारण की थी? महेंद्र वर्मन द्वितीय ने। किस राजवंश का काल कन्नड़ साहित्य की उत्पत्ति का काल माना जाता है? राष्ट्रकूट। पृथ्वीराज रासो की रचना चंद्रप्रदाई ने। चोलों द्वारा किसके साथ घनिष्ठ राजनीतिक तथा वैवाहिक संबंध स्थापित किए गए? वेंगी के चालुक्य। बंगाल के पाल वंश का संस्थापक गोपाल। पुलकेशिन द्वितीय किसके समकालीन थे? हर्षवर्धन के। रानी पद्मानी का नाम खिलजी की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है। रानी पद्मानी किसकी पत्नी थी? राणा रतन सिंह की। सुग्रंथ दीपिका की रचना किसने की? वेंकट माधव ने। सम्रांगण सूत्रधार विषय किससे संबंधित है? स्थापत्य शास्त्र से। किस शासक के दरबार में जैन आचार्य हेमचंद्र को संरक्षण मिला? जयसिंह के। महमूद गजनवी ने प्रथम आक्रमण किस राज्य के विरुद्ध किया था? हिंदू शाही। विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण किसने किया? चालुक्य ने। हिंदू विधि की प्रसिद्ध पुस्तक दाय भाग की रचना किसने की? जीमूत वाहन ने। सोमनाथ मंदिर पर मोहम्मद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? भीमदेव प्रथम। होयसल वंश का अंतिम शासक बल्लाल तृतीय। चचनाम में कौन से विजय के इतिहास का रिकॉर्ड है? अरब। पोलो या चौगन खेलते समय किस सुल्तान की मृत्यु हुई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक की। चांदी का सिक्का या टंका किसने चलाया था? इल्तुतमिश ने। प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो, अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक, इल्तुतमिश तथा जलालुद्दीन खिलजी में से किस एक को छोड़कर बाकी सब के सामयिक थे? तो इल्तुतमिश के नहीं थे वो, ठीक है, बाकी के थे। अमीर खुसरो कौन थे? कवि थे। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी कहाँ से कहाँ बदली थी? तो दिल्ली से दौलताबाद, जिसे देवगिरी जाना जाता था पहले। खिज्र खान ने कौन से राजवंश का प्रारंभ किया? सैयद। दिल्ली सल्तनत की राजकीय भाषा क्या थी? फारसी। कुतुब मीनार के पास स्थित मेहरौली पिलर प्राथमिक रूप से किस कारण प्रसिद्ध है? उत्कृष्ट गुणवत्ता की इस्पात के कारण। मध्यकालीन भारत में पहली बार युद्ध में तोपों का इस्तेमाल किसने किया था? बाबर ने। पानीपत की लड़ाई में बाबर ने किसकी सेना का सामना किया था? इब्राहिम लोदी की। भारत में मनसबदारी प्रथा शुरू की अकबर ने। अबुल फजल किस सूफी संत के पुत्र थे? शेख मुबारक। किस लेखक ने अकबर की दीन इलाही को उनकी मूर्खता का न कि बुद्धिमत्ता का स्मारक कहा है? तो राइट आंसर है विंसेंट स्मिथ ने कहा है। जहांगीर के काल में मुगल दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? Captain William Hawkins.
शाहजहां के शासनकाल में कौन सा विदेशी यात्री भारत आया था? मनुची। ताजमहल को संगमरमर में स्वपन कहा जाता है। किस स्मारक को पत्थर में स्वपन कहा जाता है? पंचमहल को। वर्ष सोलह में पुरंदर की संधि का प्रत्यक्ष उद्देश्य क्या था? शिवाजी और बीजापुर के सुल्तान के बीच विवाद के बीज बोना। निम्नलिखित में से कौन सा युगम सही नहीं है? शिवाजी अफजल खान सही है, आ, अकबर राणा प्रताप भी सही है, नूरजहां मोहम्मद खां भी सही है, बाबर बैरम खां ये सही नहीं है। ठीक है, तो डी ऑप्शन जो यहाँ पे करेक्ट है। तो ये थे मध्यकालीन इतिहास से रिलेटेड इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चंस जो एग्जाम में पूछे गए हैं। Okay, thank you so much.